तो आप सभी का सलाम है हमारे YouTube channel point of study में एकदम v.v.i objective लेकर आप सभी के लिए एक बार फिर से हाजिर हो गया हूं, जो आपके एग्जाम में 100% टकराने वाला है। इसलिए गाइज, क्योंकि ये v.v.i objective है, इसलिए आपके एग्जाम में टकराएगा 100%, क्योंकि मैं आपके हर एक एक चैप्टर से जो भी v.v.i objective होता है वो सारा लेकर आ गया हूँ। इससे पहले भी मैंने एक से लेकर तीस चैप्टर तक होता है उससे मैंने आपका v.v.i objective बताया है। अगर नहीं देखा है आपने तो एक से लेकर तीस चैप्टर तक लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, जाके देख लीजिएगा। और ये आप जो पंद्रह देख रहे हैं ना, ये हिस्सा नसर का पंद्रहवां चैप्टर है। ये अफसाना वाला अलग था, ये पंद्रहवां अलग है। तो टोटल मिला के ये, ये हमारा जो तीस तक मैंने बना दिया, ये इकतीसवां पार्ट है। जी हाँ गाइस, ये इकतीस, इकतीस जो होता है इकतीसवां पार्ट है। इससे पहले मैंने तीस तक बना दिया है, जो एकदम v.v.i है। मैं चैलेंज देता हूँ, अगर आप देख लेते एक से तीस पार्ट तक तो ऐसा कोई भी क्वेश्चन आपका नहीं होगा जो आपको इससे नहीं टकराएगा। ये मेरा चैलेंज हंड्रेड परसेंट के साथ, इसलिए आप लोग जाके देख लीजिएगा। और यहाँ सुबह आपको रोज़ साढ़े सात बजे वीडियो आपको मिल जाएगी। और नॉन हिंदी का भी तेरह पार्ट तक मैंने करा दिया, जाके देख लीजिएगा हमारे चैनल पे। और आपको उर्दू ग्रामर की भी तैयारी कराई जाती है और हर एक एक चैप्टर जो होता है हर एक का भी तैयारी कराई जाती है। ठीक है, ये हमारा टोटल नंबर हो गया इकतीसवां पार्ट यानी कि, और ये पंद्रहवां पार्ट है हिस्सा नज़म का, टोटल मिला के ये हमारा इकतीसवां चैप्टर है। तो चलिए पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि नहीं। और मैं आपको बता दूं, अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए जो उर्दू पढ़ने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत आसान तरीके से इस पर बताया जाता है। तो चलिए पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि नहीं। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि ज़फ़र गोरख, यहाँ पे देखिए दो है, यहाँ पे पहले देखिए मैं अपने हर क्वेश्चन में बोलता हूँ कि यहाँ से जो होता है दो क्वेश्चन बनता है, दोहे, दोहे के यहाँ पे गज़ल या नज़म निगार कौन होंगे, कि नहीं। जो दोहे के जो होते हैं तसनीफ़ निगार, मुसन्निफ़ निगार, जो राइटर जिसको हम बोलते हैं हिंदी में, और लेखक इंग्लिश में राइटर बोलते हैं, हिंदी में हमें लेखक बोलते हैं नहीं, तो कौन होंगे। तो यहाँ पे होता है जरा ज़फ़र गोरखपुरी हो जाएगा। जो मेरे पुराने पुराने स्टूडेंट होंगे उसको आसानी से समझ में आ जाएगा मेरी बात, है कि नहीं। तो अगर वो भी वो भी समझ आएंगे, अगर नए वाले हैं तो नए वाले भी समझ आएगा। दोहे जो होते हैं वो चैप्टर का नाम होता है, और जो ज़फ़र गोरखपुरी होते हैं, जो जो भी चीज़ यहाँ पे रहे वो राइटर का होता है, यानी लेखक का नाम होता है, ठीक है। तो उर्दू में बोलते हैं जो भी चैप्टर होगा, जो चैप्टर का नाम उर्दू में बोल देगा और पूछेगा उसके तसनीफ़ निगार, मुसन्निफ़ निगार। मुसन्निफ़ निगार होता है लेखक, तसनीफ़ निगार निगार मतलब होता है लेखक। तो कौन हो जाएंगे, तो जो इसका राइटर का नाम होगा यहाँ पे वो हो जाएगा। तो इसके दोहे के कौन है, ज़फ़र गोरखपुरी। और इस एक तरीके से भी पूछता है कि दोहे के तख्लीक निगार कौन है, तो इसका भी हो जाएगा क्या, तख्लीक मतलब भी होता है कि राइटर ही जिसने लिखा है, तो ज़फ़र गोरखपुरी हो जाएगा। और एक क्वेश्चन वही पूछता है कि दोहे की कौन सी, नहीं इसे पूछेगा आपका यहाँ से जो भी शायर होता है उसका ज़फ़र गोरखपुरी कौन सी गज़ल आपके निसाब में शामिल है। गज़ल होगा तो गज़ल, नज़म होगा तो नज़म, अफसाना होगा तो अफसाना, इस तरीके से पूछेगा तो आपका जो भी चैप्टर होगा उसका नाम आपको बताना पड़ेगा, ठीक है।
तो चलिए पहले क्वेश्चन क्या होता है, पहला क्वेश्चन कह रहा है ज़फ़र गोरखपुरी की नज़मों, गज़लों, गीतों और दोहों का एक मजमुआ है, उसका नाम बताएं। तो ऑप्शन यहाँ पे देखिए मैं ऊपर कर लेता हूँ, अच्छे से आप लोग समझ जाएंगे। कह रहा है कि ए है ज़मीन के करीब, बी आसमान के करीब, सी है नज़र के करीब, डी है सूरज के करीब। तो इसका जो आपका है परफेक्ट आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा ज़मीन के करीब, ठीक है। उनकी नज़्मों, गज़ल और गीतों और दोहों का एक मजमुआ है, उसका नाम है ज़मीन का करीब, ठीक है। दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं गाइस। दूसरे क्वेश्चन को मैं आपको बताने से पहले आपको बताता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर लिखिएगा। मैं अपने हर एक वीडियो में बताता हूँ, कमेंट बॉक्स में आंसर लिखने से क्या होता है, आपके माइंड में बैठ जाता है और आपके माइंड में बैठ जाएगा तो जब तक कि आपका एग्जाम होगा तब तक कि आपके माइंड में बैठे रहेगा, बैठा ही रहेगा, तो आप आसानी से उसका आंसर दे सकते हैं कि नहीं, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन सबसे पहले आप कमेंट बॉक्स में आंसर लिखते हैं तो, है कि नहीं। तो मैं आपको अब नहीं बोलूँगा आंसर लिखने के लिए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा छोटा चैप्टर है, इस चैप्टर से काफ़ी कम भी ऑब्जेक्टिव लिया गया है, तो आप लोग लिखिएगा, आपसे गुजारिश है, रिक्वेस्ट है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है दोहे के हर मिसरे में क्या होता है। तो दोहे के हर मिसरे में क्या होता है, ए सकता, बी है वक्फा, सी है ख़त्म, डी है वसल। तो इसका क्या हो जाएगा आंसर, दो का आपके परफेक्ट राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो दो का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि वक्फा होता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन की ओर चलते हैं कि नहीं। क्वेश्चन नंबर तीन आपका यहाँ पे कह रहा है, देख लीजिए इसको गौर से, कि बच्चों के लिए सच्चाइया के अलावा ज़फ़र गोरखपुरी के एक और मजमुए का नाम लिखें। तो उनके दो मजमुए थे, बच्चे के लिए उन्होंने दो मजमुआ लिखा था, ठीक है। तो एक बच्चे के लिए उन्होंने मजमुआ मजमुआ लिखा था सच्चाइया, ठीक है, और दूसरे मजमुआ का नाम बोल रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए देखिए मोड़ नाच, बी है नाच री गुड़िया, सी है मोड़ का नाच, डी है नाचे गुड़िया। तो ये दूसरा क्या हो जाएगा बच्चों के लिए बताइए ना, सच्चाइया के बाद उसने दूसरा जो मजमुआ लिखा था उसका क्या हो जाएगा आंसर, तो तीन का आपका परफेक्ट राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी नाच री गुड़िया, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर तीन पर चलते हैं, आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर लिखते रहिएगा। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है शामिल निसाब दोहे के शायर कौन है। देखिए मैंने आपको बोला ना कि इस तरीके से पूछा जाता है और आप लोग मेरी बातों पे अच्छे से गौर करते हैं तो आपको आसानी हो जाएगी समझने में, अगर स्किप कीजिएगा तो आपको दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। तो चौथा क्वेश्चन हो जाएगा, मैंने जो बताया था कि शामिल निसाब जो भी आपका चैप्टर होगा उसका पूछेगा, उसके शायर पूछेंगे, या नज़म नज़म निगार होंगे तो नज़म पूछेंगे, अफसाना निगार होंगे तो अफसाना निगार पूछेंगे। तो याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। चाहे कोई भी आपका चैप्टर क्यों ना हो जाए, कोई भी चैप्टर हो जाए, आपको इसी तरीके से पूछा जाएगा। यानी कि एक बार हमारा जो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, एक बार हमने समझ गया, तो उसी तरीके से घुमा फिरा कर हमेशा पूछा जाता है। तो चलिए इसका ऑप्शन देख लेते हैं। ए है फिराक गोरखपुरी, बी है अख्तर गोरखपुरी, सी है जफर गोरखपुरी, डी है इनमें से कोई नहीं। तो हमको मालूम है, हमने बताया भी आपका कि इसका क्या हो जाएगा आंसर, और जो दोहे के हैं शायर कौन हो जाएंगे, उसके तसनीफ निगार, मुसन्निफ निगार, तसलीक तखलीक किस के कौन होंगे, मैंने अच्छे से आपको बता दिया है। तो इसका क्या हो जाएगा आंसर, तो इसका होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यानी जफर गोरखपुरी। तो यहाँ तक कंप्लीट, उम्मीद करता हूँ आप लोग को समझ में आया होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
तो यहाँ पे हमारा अगला क्वेश्चन आ गया, देख लीजिए, कह रहा है दुख लेकिन इस बात का डॉट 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 हुई किताब खाली जगह को मुनासिब लफ्ज़ से पूर, पूरा यहाँ पे लिखना चाहिए, यहाँ पे पूरा आकार होना चाहिए, यानी अलिफ का पूरा कीजिए। तो यहाँ पे पूरा लिखा हुआ है तो पूरा कीजिए हो जाएगा। तो यहाँ पे समझने वाली बात है, यहाँ पे डॉट डॉट दिए हुआ है, जिस तरीके से डॉट डॉट हमको हिंदी में मिलता है रिक्त स्थानों को पूर्ति कीजिए, और इंग्लिश में बोलता है फिलिंग द ब्लैंक्स, उसी तरीके से उर्दू में भी पूछा जाता है। तो यहाँ पे तो खाली स्थान की जगह पे क्या भरा जाएगा, उस बीच में कौन सा वर्ड आएगा, है कि नहीं, लफ्ज़ आएगा। तो उस तरीके से ये भी है। तो उर्दू हिंदी जैसे होता है सब टू सेम इसमें भी आ जाएगा, यानी इंग्लिश जो होता है हिंदी होता है उस तरीके से इसमें भी आ जाएगा। तो यहाँ पे पूरा करना है, तो यहाँ पे ऑप्शन पर देख लीजिए, इसी ऑप्शन में से कोई एक होगा। तो ऑप्शन नंबर ए देखिए, ए है मेवा, बी है बेवा, सी है सेवा, डी है खेवा। यहाँ पे सेवा भी बहुत लोग पढ़ते हैं तो उर्दू का अल्फाज होता है, लेकिन हम लोग इसको से, सेवा पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, पाँच का आंसर परफेक्ट राइट आंसर बताएं आप लोग। तो पाँच का आपको परफेक्ट राइट आंसर होगा। देखिए मैं आपको बता दूं, यहाँ पे इस पाँच का जो राइट आंसर होगा क्या, पाँच का ऑप्शन नंबर हो जाएगा, पाँच का ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, यानी कि बेवा हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर छः की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छः आपका कह रहा है, इसको गौर से देखिए आप लोग। क्वेश्चन नंबर छः आपका कह रहा है कि ज़फ़र गोरखपुरी की शायरी के कितने मजमुए मंज़र आम पर आ चुके हैं, यानी उन्होंने अभी तक कितने शायरी चीज़ों शायरी शायरी किताब लिख चुके हैं, यही पूछ रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए देखिए पाँच, बी है छः, सी है सात, डी है आठ, यानी टोटल मिलाकर उनकी शायरी कितने मजमुए मंज़र आम पर आ चुके हैं। तो यहाँ पे आपको छः का आंसर बताना है, तो छः का क्या हो जाएगा, तो आपको ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि सात इसका परफेक्ट और राइट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर सात की ओर चलते हैं हमारे चैप्टर के। कह रहा है अगला क्वेश्चन कि सच्चाइयाँ ज़फ़र गोरखपुरी का कैसा मजमुआ है, तो कैसा मजमुआ है वो पूछ रहा है। तो चलिए इसको थोड़ा मैं अच्छे से आपको बताता हूँ। तो चलिए ऑप्शन पहले देख लीजिए, यह है इखलाक इखलाकी, बी है बच्चों के लिए, सी है मजहबी, डी है सिया सियासी। तो आपको मालूम है कि सियासी और जो एक और था सच्चाइया, है कि नहीं, सच्चाइया था, और एक था बेवा या मोर नाच मोर मोर नाच री गुड़िया था। तो वो दोनों जो लिखा था उन्होंने बच्चों के लिए लिखा था, कि नहीं। तो उसी तरीके से आप देखिए, आप पूछा हुआ है कि कैसा मजमुआ है, तो यहाँ पे देखिए, तो मुझे मालूम है बच्चों के लिए था, लेकिन आप लोग कंफ्यूज नहीं होइएगा, इसमें भी बच्चों के लिए ऑप्शन है, आप लोग गौर से देखिए। तो पहला ऑप्शन इखलाक है, यहाँ पे बी है बच्चों के लिए, सी है मजहबी, डी है सियासी। तो मैंने आपको पहले बता दिया है बच्चों के लिए है। तो सात का आपको परफेक्ट राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बच्चों के लिए। तो मैंने आपको पहले बता दिया है, ये भी एकदम आसान तरीके से। तो चलिए क्वेश्चन नंबर आठ की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ क्या है आपका जो कि दोहा में कितने मिसरे होते हैं, तो दोहा में कितने मिसरे होते हैं, ऑप्शन देख लीजिए, ए है दो, बी है तीन, सी है चार, यहाँ पे मैं इसको इस तरीके से कर देता हूँ, और डी है छः। तो यहाँ पे आपका जो परफेक्ट और राइट आंसर क्या हो जाएगा, आठ नंबर क्वेश्चन का। तो आठ नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि दो इसका परफेक्ट राइट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ की ओर चलते हैं मेरे प्यारे स्टूडेंट, जो आपके आखिरी क्वेश्चन है आपके इस एग्जाम का, यानी कि इस चैप्टर का। उम्मीद करूंगा कि आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए आखिरी क्वेश्चन की ओर जाऊंगा और आखिरी क्वेश्चन बताने से पहले कहूँगा अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, और रोज़ आपको सुबह साढ़े ग्यारह, सुबह साढ़े यानी कि सात बजे आपको रोज़ वीडियो मिल जाएगी। तो आप लोग हमारे चैनल पर बने रहिएगा और अपने जो भी दोस्त वगैरह हो उनको शेयर कर दीजिएगा। इस पर अच्छे से समझाया जाता है, उर्दू, नॉन हिंदी, ग्रामर जो भी होता है हर एक सब्जेक्ट का भी डाला जाता है, सोशल साइंस से साइंस तक हर एक चैप्टर का डाला जाता है। तो अपने दोस्त को शेयर कर दीजिए और बताइए उनको, ठीक है। तो चलिए नौवा का बताता हूँ। दोहा किस ज़बान की शायरी से उर्दू में आई? तो किस ज़बान से आई थी? ए है हिंदी, बी है फारसी, सी है अरबी, डी है अंग्रेजी। तो मैं आपको बता दूँ, दोहा जो आया था ना, तो ये ये हिंदी भाषा से आया था। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, हिंदी। आप लोग को उम्मीद करता हूँ आप लोग को समझ में आ गया होगा मैंने जो भी पढ़ाया है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए आप सबका शुक्रिया, सलाम, आदाब, मिलते हैं अगले वीडियो।